हेलो, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel all in one Ratiram में। मैं रतिराम आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ एक और नए फ्रेश कमाल वीडियो में। तो दोस्तों, आज हम स्टार्टिंग करने जा रहे हैं एम एस एक्सेल। तो आप सभी को पता है एम एस एक्सेल जो है एम एस ऑफिस यानी कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का ही एक और पार्ट है, जिसमें हम एम एस वर्ड की तरह ही एम एस एक्सेल में भी काम करते हैं। बस फ़र्क इतना सा है कि एम एस वर्ड में हम डॉक्यूमेंट एडिटिंग का काम करते हैं और एम एस एक्सेल है उसमें हम डाटा एंट्री है, स्प्रेडशीट टाइप के वगैरह का काम करते हैं। तो चलिए दोस्तों, एक बार सबसे पहले देख लेते हैं एम एस एक्सेल को आपको ओपन कैसे करना है। तो आप सभी को पता है, आप स्टार्ट मेनू में जाएंगे, यहाँ से जाने के बाद या तो आपको एम एस एक्सेल यहाँ दिखाई देगा या फिर आपको ऑल प्रोग्राम में जाना होगा। ऑल प्रोग्राम में जाने के बाद आपको आपका यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस दिखाई देगा और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में जाने के बाद आपको यहाँ से एम एस ऑफिस एक्सेल पे क्लिक कर देना है। और आप इसे चाहें तो यहाँ से सर्च बार में से भी ई एक्स सी ई एल जैसे ही टाइप करेंगे आप देखेंगे आपका ऊपर ही ऊपर एम एस एक्सेल दिखाई देगा। तो आप इसे क्लिक करके भी यहाँ से ओपन कर सकते हैं। अब आपके सामने देखिए एम एस एक्सेल का ये इंटरफेस आपके सामने ओपन हो चुका है, जिसमें आज हम सबसे पहले बात करने वाले हैं इसके इंट्रोडक्शन के बारे में। तो इंट्रोडक्शन में आपका इस तरीके से है कि सबसे पहले हम जानेंगे एम एस एक्सेल होता क्या है, इसमें किस तरीके के वर्क किए जाते हैं और इसे हम कितने दिनों में इसमें हम परफेक्ट हो सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले बता दूं, एम एस एक्सेल एक spread type data entry program के लिए काम में लिए जाने वाला सॉफ्टवेयर है, जिसमें अधिकतर हम इस तरीके के किसी भी प्रकार के एक डाटा को मेंटेन करने के लिए इस सॉफ्टवेयर का यूज़ लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास कोई डाटा है जिसमें अलग-अलग प्रकार की जानकारी हमारे पास उपलब्ध है। वैसे भी अगर आप कंप्यूटर सीखने जा रहे हैं तो आपको इतना तो पता ही होगा किस तरीके के डाटा का उपयोग हम कंप्यूटर के अंदर कर रहे हैं। लेकिन फिर भी मैं एक बार आपको बता दूं, जैसे कि मान लो कोई स्कूल है, किसी स्कूल के अंदर स्टूडेंट है, फादर्स है, मदर्स है, इन सभी का नाम, उसका एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर, वो किस बस से आता है, कौन सी क्लास में पढ़ता है, उसकी एज क्या है, उसका जेंडर क्या है, वो किस कास्ट से है, इस तरीके से एक डाटा हो जाता है पूरा। उस डाटा को मेंटेन करने के लिए हम एम एस वर्ड की बजाय एम एस एक्सेल का उपयोग करते हैं। एम एस वर्ड एक डॉक्यूमेंट एडिटिंग सॉफ्टवेयर है, जबकि एम एस एक्सेल एक स्प्रेडशीट टाइप का प्रोग्राम सॉफ्टवेयर है, जिसके अंदर हम विभिन्न प्रकार के डाटाओं को एडजस्ट करने के लिए काम में लेते हैं। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं कि एम एस एक्सेल जो है, इसको हम सीखने के लिए सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, इसके प्रेफरेंस को देख लेते हैं, इसके लुकआउट को देख लेते हैं, इसमें किस तरीके से काम होता है। वैसे भी आप लोगों ने एम एस वर्ड का मेरा वीडियो देख लिया होगा, उसी की तरह इसमें भी काम होता है, लेकिन कुछ चेंजेज इसके अंदर मौजूद हैं जो आज हम पहले आपको उसके बारे में थोड़ा सा बता देते हैं। अगर मैं ऊपर ही ऊपर बात करूँ तो ये टाइटल बार होता है, या मिनिमाइज, ये मैक्सिमाइज और ये आपका क्लोज होता है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे वही आपको फाइन मेनू मिलेगा जिसके अंदर new, open, save, save as, print, prepare, send, publish और क्लोज के ऑप्शन मिलेंगे। इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको clipboard, font, element, number, style, cells, editing, लगभग लगभग एम एस वर्ड जैसा ही प्रेफरेंस आपको इसमें देखने को मिलता है। बस फ़र्क इतना सा है एम एस वर्ड के अंदर आपको डायरेक्ट एक पेज देखने को मिलेगा, लेकिन आपको यहाँ पे रो और कॉलम दिखाई देंगे। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो ये जो मैंने पूरा सेलेक्ट किया हुआ है, ये क्या है? एक रो है, ये एक पंक्ति है। और अगर मैं इधर क्लिक करता हूँ तो ये आपका क्या है? ये कॉलम है। ठीक है दोस्तों? और अगर मैं किसी एक सिंगल पे क्लिक बीच में कर लेता हूँ तो ये सिंगल है, इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम सेल कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? इसको हम सेल कहते हैं। ठीक है दोस्तों? अब ये सेल है, ये रो और कॉलम से मिलकर बना हुआ होता है। आपको यहाँ पे ए बी सी डी इस तरीके से देखने को मिलेंगे। ये आपको आगे भी बढ़ाए जा सकते हैं। इस तरीके से यहाँ पे क्लिक करके आप इनको आगे भी बढ़ा सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। अगर आप यहाँ देखें तो नीचे ये नंबरिंग सिस्टम है, बहुत आगे तक बढ़ता जाता है, बहुत आगे तक बढ़ता जाता है। आप जितना काम चाहें इसके ऊपर कर सकते हैं, इसका कभी एंड होने वाला नहीं है आपके काम के अनुसार। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो वही जूम बार आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको सिंगल विंडो देखने के लिए काम में आता है और ये आपको डबल स्प्लिट करके देखने के लिए काम आता है, लेकिन ये सारी चीज़ें हम बाद में देखेंगे, अभी हम केवल इस पे वर्क करेंगे। ठीक है दोस्तों, और इसके जूम को हम कंट्रोल और माउस को स्क्रॉल करके भी यहाँ से बढ़ा और घटा सकते हैं। यहाँ पे आपको seat one, seat two, seat three इस तरीके से सीट दिखाई देंगी। और अगर आप चाहते हैं कि इनकी संख्या में कुछ वृद्धि की जाए तो आपको यहाँ से सीट भी बढ़ाने के लिए मिल जाएंगी। जैसे कि इस पर क्लिक करके आप यहाँ से सीट बढ़ा सकते हैं। अब अगर आप जो भी काम करेंगे वो आपको सेल के अंदर एक स्पेशल सेल के अंदर एक ही टाइप का वर्क हो सकता है। इस बात का आप विशेष रूप से ध्यान रखें। वही एम एस एक्सेल के अंदर आपको होम टैब मिलेगा, उसके बाद इंसर्ट टैब मिलेगा, पेज लेआउट मिलेगा, फॉर्मूला मिलेगा, डाटा मिलेगा, रिव्यू मिलेगा और व्यू मिलेगा। तो इन सब की जानकारी हम वर्ड में भी प्राप्त कर चुके हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको मोटे मोटे तौर पे थोड़ा सा बता देता हूँ। होम टैब के अंदर आपको लगभग लगभग आपके टेक्स्ट सेल और इन सभी को एडिटिंग करने के लिए ऑप्शंस मिलेंगे। इंसर्ट टैब में आपको इमेज इंसर्ट करना, क्लिप आर्ट्स इंसर्ट करना, शेप इंसर्ट करना, चार्ट है, कॉलम है, लाइन है, हाइपरलिंक है, वर्ड आर्ट, ये सारी चीज़ें मिलेंगी। पेज लेआउट में हम पेज सेटिंग देखते हैं, कौन सा पेज हमें लेना है, कितना मार्जिन छोड़ना है, बैकग्राउंड क्या होगा, प्रिंट टाइल्स क्या होंगी, फॉन्ट्स क्या होंगे, थीम्स क्या होंगी। फॉर्मूला बार में हमें अनेक प्रकार के फॉर्मूला, एम एस एक्सेल को अगर बेसिकली याद किया जाए तो जाना ही इसके फॉर्मूला के लिए जाना जाता है। हम इतने सारे मैथ टाइप के काम इसके अंदर कर सकते हैं, इतने अच्छे अच्छे फॉर्मूला हम आपको लोगों को सिखाएंगे कि आप देखकर अचंभित हो जाएंगे कि घंटों का जो काम आपका हुआ करता था वो चुटकियों में एम एस एक्सेल में मिनटों में हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आपका डाटा टैब मिलता है। डाटा टैब के अंदर वही आपको फॉर्म एक्सेस, वेब, ये सारी जानकारी, लेकिन अब जब हम पढ़ेंगे तो विस्तार से इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। और इसके बाद आता है आपका रिव्यू टैब, जिसके अंदर आपको ग्रामर चेक करने के लिए सीट को कैसे प्रोटेक्ट करें, वर्कबुक है, ये सारी चीज़ें आपको दिखाई देंगी। इस तरीके से हम एम एस एक्सेल के बारे में बात कर सकते हैं। बाद में हम मैक्रो भी सीखेंगे, लेकिन मैं आप लोगों को इतना विश्वास दिला सकता हूं कि यदि आप हमारे साथ बने रहते हैं तो आपको हम M S Excel, M S Word, page maker, Photoshop, Corel Draw, इन सभी में एकदम जीरो से हीरो बनाने की गारंटी हमारी है। लेकिन बस हमारा पढ़ाने का फंडा बाकी लोगों से कुछ थोड़ा सा अलग है और हम धीरे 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 चीज़ों को सीखते जाएंगे। तो ये तो हुई हमारी बेसिक जानकारी। इसके बाद आपको एम एस एक्सेल के home tab, insert tab, page layout, इन सारी टैब्स के अलग अलग सेपरेट वीडियोस मिल जाएँगे। अब जाते जाते आप लोगों से एक ही अनुरोध है, यदि आप चाहते हैं कि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियोस बनाते रहें और अच्छी अच्छी जानकारी आप लोगों तक पहुंचाते रहें तो आप लोग भी हमारा सहयोग करना ना भूलें। आपको सहयोग में और कुछ नहीं करना, बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और यदि हो सके तो कृपया शेयर भी ज़रूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।